नमस्कार, मैं हूं नेहा शुक्ला और इस वक्त एक बड़ी खबर चंडीगढ़ से आई है, जहां पर चंडीगढ़ प्रशासन वॉर रूम की बैठक में कोरोना की पाबंदियों को लेकर चर्चा कर रहा था और उससे कुछ खबरें निकल कर आई हैं। ये कहा जा रहा है कि जून 9 यानी 9 जून तक कोरोना की पाबंदियां प्रशासन ने बढ़ाने का फैसला किया है। हालांकि एक राहत की बात यह है कि इस मीटिंग के दौरान ये भी फैसला लिया गया है कि चंडीगढ़ की जो दुकानें हैं वो सुबह 9 बजे से लेकर 4 बजे तक अब इसकी परमिशन दे दी गई है कि दुकानें खोली जा सकेंगी। यानी चंडीगढ़ के जो बाजार है वहां पर सुबह 9 बजे से लेकर शाम 4 बजे तक ये दुकानें खोलने की अनुमति चंडीगढ़ प्रशासन ने देने का फैसला किया है। हालांकि ये पुख्ता ये फैसला भी नहीं है, क्योंकि शाम को ही ये पता चल सकेगा कि क्या पूरा जो फैसला रहा है, जो चर्चा की गई उसके बाद चंडीगढ़ प्रशासन ने लिया है। लेकिन ये बड़ी खबर आ रही है कि जून 9 तक लॉकडाउन चंडीगढ़ में बढ़ा दिया गया है, लेकिन मॉल भी जो है वो अभी नहीं खोले जाएंगे। एक और राहत की बात इस मीटिंग में ये इस पर फैसला किया गया है कि सैलून जो हैं जहां पर हेयर कट की जाते हैं और आ, उनको खोलने के लिए परमिशन दे दी गई है। हालांकि ये कहा जा रहा है कि लिमिटेड सर्विसेज यानी कि बाल कटवाने से लेकर शेविंग करने तक जो सहूलतें, जो सर्विसेज दी जाती हैं सलून्स में, उसकी इजाज़त जो है वो प्रशासन ने दे दी है। तो एक बार फिर से अपने दर्शकों को ये जानकारी दे दें कि दुकानों को सुबह 9 बजे से लेकर 4 बजे तक खोलने की इजाज़त चंडीगढ़ प्रशासन ने देने का फैसला किया है। साथ ही जून 9 तक लॉकडाउन हालांकि बढ़ा दिया जाएगा। मिनी लॉकडाउन चंडीगढ़ में लगातार चल रहा है और मॉल अभी नहीं खोले जाएंगे, सलून भी खुल जाएंगे, हालांकि लिमिटेड सर्विसेज ही दिए जाएंगे। और इसके साथ साथ जो तमाम जो पाबंदियां कोरोना को लेकर चंडीगढ़ में प्रशासन ने लगाई हैं वो जारी रहेंगी। नाइट कर्फ्यू शायद हो सकता है कि वो जारी रहेगा, हालांकि इस बाबत कोई जानकारी हम तक अभी नहीं पहुंच पाई है। शाम को ही कुछ तस्वीर इस बाबत साफ हो सकती है, लेकिन ये कहा जा रहा है कि ये पाबंदियां 9 जून तक के लिए बढ़ा दी गई हैं। इससे पहले हरियाणा में भी जो है वो पाबंदी बढ़ा दी गई थी, Punjab में भी जो है पाबंदी बढ़ा दी गई, लेकिन थोड़ी बहुत ढील Punjab और हरियाणा की सरकारों ने दी है। हरियाणा में मॉल्स खोलने की इजाज़त दे दी गई है, Punjab में अभी मॉल्स खोलने की इजाज़त नहीं दी गई है। हालांकि जो निजी वाहन है उसमें जो सवारियों की, यात्रियों की जो संख्या पर जो एक लिमिटेशन था उसको हटा दिया गया है। आ, साथ ही साथ जो कोरोना की कोरोना के जो नियम है उनको अभी भी सख्ती से लागू करवाने की कवायद में Punjab प्रशासन और Punjab सरकार दिख रही है। चंडीगढ़ में भी इसका असर देखने को मिल सकता है शाम को जब इसका जो है ऐलान कर दिया जाएगा चंडीगढ़ प्रशासन की ओर से कि और क्या जो है राहत लोगों के लिए सामने आ सकती है। हालांकि ये बड़ी राहत है कि दुकानें अब आपको अपने पास की दुकानें, अपने पास के जो बाजार हैं वहां पर आपको जो सभी जो ज़रूरतों की दुकानें हैं, चाहे वो गैर ज़रूरी है या फिर वो ज़रूरी की श्रेणी में आने वाली दुकानें होंगी, वो सभी सुबह नौ बजे से लेकर चार बजे तक खोली जा सकती है। उन लोगों के लिए भी राहत की बात है जो सैलून जाना चाहते हैं और हेयर कट लेना चाहते हैं, उनके लिए भी ये बड़ी बात है कि अब सैलून शायद वो खोलने की परमिशन चंडीगढ़ प्रशासन अब दे देगा। शाम तक ये तस्वीर सामने आ जाएगी। इस वक्त बड़ी खबर चंडीगढ़ से, हरियाणा में भी लॉकडाउन बढ़ा दिया गया है, लेकिन मॉल्स खोलने का फैसला सरकार ने किया था। चंडीगढ़ में अभी मॉल्स नहीं खुलेंगे, ये एक पक्की बात जो है वॉर रूम की बैठक में इस पर फैसला लिया गया है। फिलहाल इतना ही, नमस्कार।